आज हन्मान जन्मूत्सव का पर्व देश भर में मनाया जा रहा है। नकार अत्मक्षक्तियां भी हन्मान जी के भक्तों को परिशान नहीं कर पाती है। ग्रंतों के अनुसार चैत्र माह की पूर्णी मायानी आज हन्मान जी का जन्मूत्सव या हन्मान प्राकाट दिवस के रूप में मनाया जाता है। हन्मान जन्मूत्सव पर बजरंग बली की विशेश पूजा की जाती है। हनमान जनमोत्सव पर व्रत करने और बजरंग बली की पूजा करने से दुश्मनों पर विजय हासिल होती है इसके साथ ही हर मनोकामना भी पूरी होती है इसी क्रम में आज सूरी कुंड धाम में श्री श्री एक हजाराट श्री भारती जी महराज मुक्य संचालक समीती एवं ब इद्योद्यवस्था सेवकों द्वारा की गई तत्पश्चात ब्रह्मूर्थ 3.45 बजे प्रभुश्री हन्मान लला को विदिवत चोला आरपन कर भविश्रंगार किया गया भगवान की पहली जलक पाने के लिए सेकलों की संख्या में शद्धालू उमल पड़े पूजा पाठ के बाद सेवधारों के द्वारा भव्य प्रसादी वित्रण आयोजन्समीती सुर्कून धाम श्रीश्री 1008 श्री भरती जी महराज मुक्व संचालक समीती ब्रहममूर्थ आर्ती सेवधार के द्वारा किया गया आप सभी के द्वारा आयुए भकतों का आभहर प्रजेट किया गया भगवान हन्मान लला कल्युक के देउता हैं माना जाता है कि भगवान हन्मान आज भी इस प्रत्वी पर सशरीर विच्रन करते हैं हन्मान जन्मोत्सो पर हन्मान जी की पूजा विशेश फलदाई मानी जाती है हन्मान जन्मोत्सव पर भगवान हन्मान की पूजा करने के लिए लाल कपला, सिंदूर, चमेली का तेल, जेनेव, चोला, लंगोट, गुलाब के फूल, तुलसी पत्र और पान का बीड़ा बहुत ही आवश्यक होता है चैत्रपूनलयाओ पर उत्तर भारत में हन्मान जन्मोत्सव का पर्व आज मनाया जा रहा है जबकि दक्षिन भारत में कार्तेक महिने के क्रश्ट पक्ष की चतुर दशी तितिया ने दिवाली के एक दिन पहले मनाई जाती है हन्मान जी साथ चिरंजीवी में से एक हैं हन्मान जी कल्युक के दिवता हैं और आज भी इस प्रत्वी पर अमर हैं और इस पर निवास कर रहे हैं हन्मान जी की आयू एक कल्प यानी 4.32 अरब साल है और रुद्रावतार हैं हन्मान जी की पूजा करने से सभी तरह की मनो का साम मैं लख कर्में शीखार स्वरीदें इतैर वाल सामु सुर्ण को